आज है 10 जुलाई सन 2024 और हर बार की तरह एक बार फिर से Lt MadasNo1 हाजिर है इंडिया की टीवी इंडस्ट्री और सेलेब से रिलेटेड पांच छोटी बड़ी खबरों के साथ। Kundali bhaghya ड्रामे का शुमार भी इंडिया के सबसे लंबे अरसे तक चलने वाले ड्रामों में होता है, जिसमें जनरेशन लैब के बाद अब एक से बढ़कर एक नया ट्विस्ट देखने को मिल रहा है। इसी दौरान अब एक और नई एक्ट्रेस की इस शो से छुट्टी होने वाली है, मनिका शर्मा, जो कि रोमा के किरदार में नज़र आ रही है। अब इन्हें इस शो से निकाल दिया गया है। अब रोमा का किरदार इंडिया की बेहतरीन एक्ट्रेस नैना गुप्ता अदा करेंगी, लेकिन अभी तक मनिका शर्मा की इस शो से निकाले जाने की असल वजह सामने नहीं आई। हिना खान जो हाल ही में ब्रेस्ट कैंसर में मुब्तला है, इन्होंने पर ड्रामा इंडस्ट्री से तो अपने कैरियर का आगाज़ किया था, लेकिन हाल ही में इन्होंने पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री से भी अपने कैरियर का आगाज़ करने का फ़ैसला कर लिया था और इन्होंने सबसे पहली अपनी मूवी शिंदा शिंदा नो पापा बनाई, जो कि हाल ही में सात हफ्तों के अंदर अंदर 40 करोड़ 50 लाख का बिजनेस करके पंजाबी सबसे ज़्यादा बिजनेस करने वाली फिल्मों में शामिल हो चुकी हैं। और इस फिल्म के बाद अब हिना खान को ब्रेस्ट कैंसर है और वो ब्रेस्ट कैंसर से बड़ी बहादुरी के साथ मुकाबला कर रही हैं। गुम है किसी के प्यार में जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ रही है वैसे वैसे रजत और सभी एक दूसरे से दूर होने की भरपूर कोशिश करते नजर आ रहे हैं। और अब आगे चलकर जो इंटरेस्टिंग खबर जानने को मिलेगी वो ये है कि अब सभी रजत को जेलस फील करवाने के लिए अब शशांक से शादी करने के लिए तैयार हो जाएगी। भाग्य लक्ष्मी ड्रामे में मौजूदा ट्रैक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग जा रहा है, जिसमें मलिक शाह अपनी पूरी कोशिश कर रही है ऋषि और लक्ष्मी को अलग अलग करने की। और अब इन्होंने अलग करने के लिए लक्ष्मी की बेटी को निशाना बनाया है। उसने लक्ष्मी की बेटी को ज़मीन में गाड़ दिया है, जिसके बाद सभी घर वाले काफ़ी परेशान हैं और लक्ष्मी की बेटी को मिट्टी से निकालने की भरपूर कोशिश करते नजर आ रहे हैं। लेकिन इसी दौरान मलिक शाह ये हरगिज़ नहीं चाहती कि वो जिंदा बाहर आए। तो आगे इंटरेस्टिंग ये होने वाला है कि लक्ष्मी आखिरकार अपनी बेटी को मिट्टी से निकालने में कामयाब हो तो जाएगी, लेकिन उसकी तबीयत बहुत ही ज़्यादा नासाज होगी। Bigg Boss OTT season 3 में जहां पहले सिर्फ कंटेस्टेंट के आपस में लड़ाई देखने को मिलती थी, अब बाहर भी पब्लिक में भी Bigg Boss OTT season 3 के बारे में काफ़ी लड़ाइयाँ सुनने को मिल रही हैं। जब से पायल मलिक के शौहर अरमान मलिक ने थप्पड़ मारा है Bigg Boss OTT season 3 के अंदर, तो तब से लोग पायल मलिक और अरमान मलिक के खिलाफ हो चुके हैं। उसी तरह राखी सावंत जो कि पहले पायल मलिक का साथ देती नजर आ रही थी, अब वो भी पायल मलिक के खिलाफ हो चुकी है। राखी सावंत का कहता है कि तुम पब्लिक प्रॉपर्टी हो, जैसे चाहे हम तुम लोगों पर तबसरे कर सकते हैं, तुम लोगों को किसी ने दावत नहीं दी थी Bigg Boss OTT में आने की। और इसके अलावा राखी सावंत ने तो बिग बॉस से ये तक मुतालबा कर दिया कि क्यों ना कि अरमान मलिक ने हाथ उठाया उठाया है, उसे अब रातों रात इस घर से एलिमिनेट कर देना चाहिए। वैसे आपके ख्याल में क्या बिग बॉस को चाहिए कि वो अरमान मलिक को घर से निकाल दे या फिर अपने शो की टीआरपी को बढ़ाने के लिए उसको शो के अंदर ही रखे? अपनी राय हमारे साथ ज़रूर शेयर करें अभी नीचे कमेंट सेक्शन में। Thanks.